Welcome to all of you. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं जी क्लास ट्वेल्व के मैथमेटिक्स का फर्स्ट आपका थर्ड चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम ये यूँ कहिएगा कि सबसे शुरुआत ही हो रही है जी आपकी, ठीक है जी। तो थर्ड चैप्टर आपका बहुत ही इजी चैप्टर है जी, थर्ड और फोर्थ, और स्कोरिंग चैप्टर भी है इसके साथ साथ। तो आप सभी का वेलकम है जी, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगे आपको तो लाइक ज़रूर करें जी, कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि वीडियो कैसी है, और शेयर करना ना भूलें जी आप अपने आसपास के बच्चों के पास, ठीक है जी। और आपके लाइक्स और कमेंट ही हमें मोटिवेशन प्रोवाइड करते हैं जी, ठीक है। अगर आपको जेनुअली अच्छी लगी वीडियो तो, तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा जी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए जी मैट्रिक्स क्या होता है, ठीक है, और क्यों ज़रूरत पड़ी इस चीज़ की। और इसके साथ साथ एक चीज़ और ध्यान रखो, कई कई जगह लिखा होता है मैट्रिसेस, ठीक है। तो एक चीज़ तो ये समझ जाओ, अगर मैट्रिक्स एक है, एक ही मैट्रिक्स है, तो वो कहलाएगी मैट्रिक्स, यानी सिंगुलर फॉर्म को तो कह देते हैं मैट्रिक्स। जैसे बॉय और बॉयज़ होता होगा, एक लड़के को बॉय कह दिया, बहुत से लड़कों को आपने बॉयज़ कह दिया। तो वैसे ही अगर सिंगुलर मैट्रिक्स है, एक ही मैट्रिक्स है, तो वो मैट्रिक्स कहलाएगी, और बहुत सारी मैट्रिक्स है तो वो मैट्रिसेस कहलाएगी जी, ठीक है। इसके बाद क्या होता है जी, क्यों ज़रूरत पड़ी इस चीज़ की। मान लो जितनी भी लीनियर इक्वेशन आपने पढ़ी होगी, ठीक है, लीनियर इक्वेशन पढ़ी होगी आपने in two variable x plus y plus five is equal to आपका कुछ भी हो, जीरो हो, इस टाइप की दो तीन इक्वेशन पड़ी होगी। अगर कई सारी इक्वेशन हो, इनको सोल्व करना पड़ जाए, इन चीज़ों को करना पड़ जाए, इन सब चीज़ों के लिए मैट्रिक्स की ज़रूरत पड़ी थी। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो एप्लीकेशन तो हम बाद में पढ़ेंगे, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि होती क्या है मैट्रिक्स, ठीक है। तो मान लो मेरे पास, मेरे को कहा गया कि आपका एक डाटा बनाया जाए, एक साइंस के मैं नंबर का, और मान लो एक आपके मैथ के मार्क्स का, और एक मान लो आपके इंग्लिश के मार्क्स का, तीन इनका कहा गया जी आप इन तीनों की लिस्ट बना के दो। और फिर कहा कि इनके चार टेस्ट हुए हैं जी, कितने टेस्ट हुए हैं? चार। तो पहले टेस्ट में साइंस में नंबर आए मान लिए आपके फोर्टी, दूसरे टेस्ट में उसी टेस्ट में आपके मैथ में आए फोर्टी एट, और उसी टेस्ट में आपके इंग्लिश में आए फोर्टी थ्री, ठीक है जी। उसी तरह आपके सेकंड टेस्ट में पहले में आए मान लिया आपके फोर्टी टू, फिर आगे आपके इंग्लिश में मैथ में आगे सॉरी फोर्टी नाइन, और फिर आपके आगे इंग्लिश में फोर्टी थ्री आगे मान लो वापस। इसी तरह थर्ड टेस्ट पे चलो, अब साइंस में आगे मान लो फोर्टी नाइन, मैथ में आगे आपकी बार फोर्टी सेवन, और इंग्लिश में आगे फोर्टी एट मान लिया जी आपने। तो एक चीज़ देखो जी, ये जो टेस्ट है, ये जो ये कहलाती है हॉरिजॉन्टल लाइन। कौन सी लाइन कहलाती है जी? हॉरिजॉन्टल लाइन। तो जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है उनको कॉपी में भी देखी होगी आपने, वो कॉपी देखी होगी छोटे टब बच्चों वाली जिसमें टेबल वगैरह लिखते हैं बच्चे, कुछ एक लाइनें ऐसी लगी होती है, कुछ एक लाइनें ऐसी लगी होती है। तो जो ये लाइनें होती है ऐसी लगी होती है, जो एक्स एक्सिस वगैरह जो होती है उसको कहा जाता है रो। क्या कहा जाता है जी? रो। तो ये कौन सी रो होगी? फर्स्ट रो। ये कौन सी रो होगी? सेकेंड रो।
और ये कौन सी रो हो गई जी? थर्ड रो। समझ आ गई आपको? हॉरिजॉन्टल लाइन, रो का मतलब क्या होगा जी? हॉरिजॉन्टल लाइन। तो कोई भी मैट्रिक्स हो चाहे ना हो, पहले आप ये समझ जाइएगा कि हॉरिजॉन्टल लाइन को क्या कहा जाता है जी? रो कहा जाता है। इसके बाद जो ये लाइन है, ऐसे जो लाइनें लगी होती है ऐसे, इनको कहा जाता है वर्टिकल लाइन। कौन सी लाइन कहा जाता है जी? वर्टिकल लाइन। और वर्टिकल लाइन का हमने नाम रख लिया कॉलम। क्या नाम रख लिया जी? कॉलम। तो ये हो गया कॉलम फर्स्ट, ये हो गया आपके पास कॉलम सेकंड, और ये हो गया जी आपके पास कॉलम थर्ड। ठीक है, तो यानी कि कॉलम का मतलब क्या हो गया आपके पास? वर्टिकल लाइन। इसके साथ साथ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा जी, बार बार मैं इतना बड़ा रो नाम नहीं लिखूंगा, आर लिख दूंगा, आर वन तो समझ जाना रो वन है, are to लिख दूं तो समझ जाना रो टू है, आर थ्री लिख दूं तो समझ जाना रो थ्री है। इसी तरह सी वन लिखा जाए तो कॉलम फर्स्ट है, सी टू लिखा जाए तो कॉलम टू है, और सी थ्री लिखा जाए तो कॉलम क्या है जी? थ्री है। अब एक चीज़ देखो, अब मैंने कहा कि साइंस के मार्क्स क्या कहलाएंगे जी। साइंस के जितने भी मार्क्स हैं तीनों टेस्ट के, उनको मैंने एक कॉलम में रख दिया, और मैथ के तीनों मार्क्स को किस में रख दिया? एक कॉलम में रख दिया, और इंग्लिश के तीनों मार्क्स को एक किस में रख दिया जी? एक कॉलम में। और फर्स्ट रो के रख दिया आपने इसमें एक रो में, फर्स्ट टेस्ट के नंबर और सेकंड टेस्ट के सारे नंबर आपने एक रो में रख दिया, और थर्ड टेस्ट के आपने सारे नंबर एक रो में रख दिया। तो आपने एक ऐसी स्ट्रक्चर बना ली जो रो और कॉलम की फॉर्म में है जी। किसकी फॉर्म में है? रो और कॉलम की फॉर्म में, यानी एक रेक्टेंगुलर टाइप का स्ट्रक्चर बना लिया आपने। रेक्टेंगुलर क्या होता है जी? जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ क्या हो आपकी, यानी कि आमने सामने की साइड बराबर हो। तो देखो यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे ऐसे तीन है तो ऐसे तीन है। वो स्क्वायर भी हो सकता है, square is also a type of rectangle, ठीक है जी। नॉट स्क्वायर ही भी एक रेक्टेंगल का ही टाइप होता है जी, यानी सारे के सारे स्क्वायर को आप रेक्टेंगल कह सकते हैं। तो वो स्क्वायर मैट्रिक्स है कि नहीं है वो अलग मैटर डिपेंड करेगा आपका, लेकिन सबसे पहले ये समझना है कि मैट्रिक्स का मतलब होता है किसी चीज़ को रो की फॉर्म में और कॉलम की फॉर्म में अरेंज कर देना जी, ठीक है। अरेंज कर देना ही क्या कहलाता है, इसी को कह देते हैं हम एरे। इसका क्या नाम रख देते हैं जी? एरे, ठीक है। मैथमेटिकली टर्म होता है एरे, नाम बोल देते हैं इसको, ठीक है। तो समझ आ गया आपको क्यों रखा आपने, ठीक है जी, ताकि क्लियरली दिखाई दे दे आपको, ठीक है, क्लियरली विजिबल हो, एक अच्छा डाटा रिप्रेजेंट हो जाए, इसीलिए हमने रो और कॉलम की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है जी, देखने वगैरह में, रीड करने में। तो अगर आपसे कोई मैट्रिक्स के डेफिनेशन पूछ ले कि व्हाट इज matrix, matrix बताओ क्या होगी जी, तो सिंपल से डेफिनेशन है जी, a matrix is a A matrix is a rectangular array of, a matrix is a rectangular array of number की नंबर का रेक्टेंगुलर एरे, रेक्टेंगुलर एरे का मतलब ऐसे रख देना, ठीक है जी। और सिस्टम ऑफ नंबर, या तो एक नंबर को जचा दो या फिर सिस्टम ऑफ नंबर काफ़ी नंबरों को जचा दो उसके अंदर एरे की फॉर्म में, रेक्टेंगल की फॉर्म में जचा दो, ठीक है जी। उसी को क्या कहा जाता है जी, arranged in row and column. उनको अरेंज्ड कर दो इन रो एंड कॉलम की फॉर्म में, उसी को कहा जाता है मैट्रिक्स। तो मैट्रिक्स की सिंपल डेफिनेशन एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन पता जरूर होनी चाहिए आपको। एक matrix is a rectangular array of number और सिस्टम ऑफ नंबर की नंबर और सिस्टम ऑफ नंबर को आप अरेंज कर दो रो या कॉलम की फॉर्म में, तो वही क्या कहलाता है जी, मैट्रिक्स कहलाता है। अगली इंपॉर्टेंट बात ये होगी जी कि matrix is enclosed by bracket. Matrix is enclosed by bracket. Matrix को हमेशा किसके द्वारा इनक्लोज किया जाएगा, ब्रैकेट जरूर लगी होनी चाहिए मैट्रिक्स के, तभी वो मैट्रिक्स कहलाएगी। अगली बड़ी बात ये होगी कि मैट्रिक्स को कभी स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट नहीं किया जाता, ठीक है जी। मेरा कहने का मतलब है ए मैट्रिक्स में लिख रहा हूँ तो capital A is equal to लिखूंगा, बी मैट्रिक्स लिखनी है तो कैपिटल बी लिखूंगा, ना कि स्मॉल बी। मैट्रिक्स को हमेशा कैपिटल लेटर से ही रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है जी। मान लो मैंने लिखा वन टू थ्री, ठीक है जी, थ्री टू वन, इनके बीच में थोड़ा थोड़ा गैप होना चाहिए ताकि क्लियरली दिखाई दे आपको, और वो भी गैप एक लिमिट का होना चाहिए। ये नहीं है कि आप यहाँ कुछ और गैप रख रहे हो, वहाँ कुछ और गैप रख रहे हो। तो ये क्या कहलाएगी आपके पास, रो फर्स्ट, ये क्या कहलाएगी, रो सेकंड, ये क्या कहलाएगी, रो थर्ड, ये क्या कहलाएगा, कॉलम फर्स्ट, ये क्या कहलाएगा, कॉलम सेकंड, ये क्या कहलाएगा, कॉलम थर्ड। यानी मैं बात करूं यहाँ पे तो रो कितनी है जी, नंबर ऑफ रो बताओ, नंबर ऑफ रोज है जी थ्री, और नंबर ऑफ कॉलम भी कितने हैं जी, थ्री, वो फोर भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ऑर्डर लिखा जाता है मैट्रिक्स का, हमेशा यहाँ पे क्या लिखा जाता है जी, ऑर्डर, नीचे लिखा जाता है मैट्रिक्स का ऑर्डर। ऑर्डर क्या होता है जी, एम बाय एन बोल देते हैं इसको, बोलते तो ऐसे, लिखते कैसे हैं, एम क्रॉस एन। एम क्या होता है जी, एम होता है नंबर ऑफ रोज, पहले रो को लिखा जाता है, और एन होता है नंबर ऑफ कॉलम। एन क्या होता है जी, नंबर ऑफ कॉलम्स। यानी कि मैं यहाँ पे ऑर्डर लिखूंगा तो यहाँ एम क्रॉस एन लिखूंगा। एम कितना है मेरा यहाँ पर तीन, और कॉलम कितने हैं यहाँ पर चार, ठीक है जी। तो ये थ्री इंटू फोर की आपकी, सॉरी नंबर ऑफ कॉलम्स भी यहाँ पे तीन ही है, फोर भी हो सकते हैं, मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पे थ्री ही हो जाएंगे, ठीक है जी। तो ये आप चेंज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। तो यानी यहाँ पर नंबर ऑफ रोज भी थ्री है, नंबर ऑफ कॉलम भी थ्री है, तो ये कहलाता है जी ऑर्डर। इसके साथ साथ एक और वो देखो जी, नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं इसमें, एलिमेंट्स क्या होते हैं जिसमें जो डाटा डाला आपने, जैसे ये एक एलिमेंट बन जाएगा, ये भी एक एलिमेंट बन जाएगा, ये भी एक एलिमेंट बन जाएगा, गिन लो चाहे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं नौ, यानी कि इन दोनों की गुणा करके भी देख लो तो भी कितना आएगा नौ। तो कभी भी नंबर ऑफ एलिमेंट करने पड़ जाए तो एम को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा जी किसके साथ है, एन के साथ। एम और एन की मल्टीप्लाई करके बता दो कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे उसके अंदर। तो इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं जी, नाइन है। आई होप आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा जी, ठीक है, ठीक है जी। लेकिन ध्यान रखना ऑर्डर में कभी मल्टीप्लाई करके आंसर नहीं लिखना है, एम बाई एन होता है, लिखते हैं ऐसे हैं इसको, लेकिन नंबर ऑफ एलिमेंट करो तो मल्टीप्लाई करके बता सकते हो जी, ठीक है। तो कुछ एक एग्जाम्पल करते हैं अभी हम, एक दो मैट्रिक्स और लिखते हैं जी। अब मैं मैट्रिक्स लिखता हूँ, आप भी ट्राई कीजिएगा। टू बाय थ्री की एक मैट्रिक्स लिखनी है जिसका ऑर्डर कितना हो, टू बाय थ्री, ठीक है, यानी कि रो होनी चाहिए कितनी, दो, एक रो ये रही, एक रो ये रही, मान लिया आपने निशान नहीं लगाना है। और कॉलम कितने होने चाहिए, तीन, एक कॉलम हो गया, दो हो गया, तीन कॉलम हो गया, चार छः एक, ये कुछ भी हो सकते हैं आपके पास एंट्री वो कंडीशन दी होगी। तो इसमें रो कितनी है, दो, कॉलम कितने हैं जी, तीन। एक चीज़ और ध्यान रखने रखिएगा जी, वन बाय वन की लिखनी है मान लो, तो रो भी कितनी हो एक, कॉलम भी कितनी हो एक, तो कुछ भी एलिमेंट लिख दो आप एक में, ब्रैकेट जरूर लगाना जिसके अंदर है, तभी वो मैट्रिक्स कहलाएगी। और इसको लिखा जाएगा कैपिटल, जैसे मैंने capital B is equal to लिख दिया, capital C is equal to लिख दिया, तो इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा वन बाय वन। एलिमेंट करोगे तो one, two into three element कितने होंगे सिक्स, तो नंबर ऑफ एलिमेंट इसमें पूछ लिए जाएँ कितने होंगे जी, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे जी सिक्स। ऑर्डर पूछ लिया जाए इसका तो ऑर्डर होगा जी टू इंटू थ्री। इसी तरह नंबर ऑफ एलिमेंट पूछ लिए जाएँ इसमें कितने होंगे जी, इसमें एलिमेंट होगा जी एक, ऑर्डर पूछ लिया जाए तो कितना होगा जी इसका वन इंटू वन। तो ये था आपका जनरल मैट्रिक्स के बारे में, आपको लिखने आ गए होगे जी मैट्रिक्स क्या होती है, उसका ऑर्डर क्या होता है जी, ये सबको निकालना आ गया होगा। अब एक जनरल नोटेशन देखिएगा जी, एलिमेंट की जनरल नोटेशन किस हिसाब से लिखते हैं, ठीक है। देखो ये मैंने कैपिटल ए लिखा, अब हम जनरल नोटेशन लिखने जा रहे हैं जी मैट्रिक्स की, ठीक है। ये क्या थी आपके पास, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, आई को रिप्रेजेंट करते हैं हम रो से। आई किसके लिए लिख सकते हैं हम, रो के लिए लिख सकते हैं, जैसे एम लिखा था आपने, उसी तरह जे लिख सकते हैं हम कॉलम के लिए। तो ये बताओ रो कौन सी थी, ये फर्स्ट रो थी। कौन सी रो थी, फर्स्ट रो, यानी फर्स्ट रो पहले रो लिखी जाएगी, ए वन फर्स्ट रो, ये भी फर्स्ट रो में, ये भी फर्स्ट रो में, इतने इतने करके कितने भी हो सकते हैं, ए एन मान लिया मैंने, एन एलिमेंट मान लिया, कितने भी हो सकते हैं, हज़ार दो हज़ार कितने भी हो सकते हैं। फिर ये कॉलम कौन सा है, फर्स्ट कॉलम, तो ए वन वन लिखेंगे, फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम।
ये क्या हो जाएगा, कौन सा कॉलम होगा, सेकंड कॉलम। ये कौन सा कॉलम हो जाएगा आपके पास है, रो तो फर्स्ट है लेकिन कॉलम कौन सा होगा, सेकंड, तो इसको क्या बोलेंगे, ए टू वन, सॉरी इसके लिए। ये क्या होगा जी, फर्स्ट रो है लेकिन कॉलम कौन सा है, थर्ड, ठीक है। इसी तरह चलते गए आप, ये भी यहाँ पे गलत लिख दिया हमने, ये रो तो फर्स्ट रहेगी लेकिन कॉलम कौन सा हो जाएगा जी, एन कॉलम मान लिया आपने, ये सी वन कॉलम मान लिया, ये सी टू कॉलम मान लिया, सी थ्री, ऐसे ऐसे करके मान लो सी एन कॉलम है, ये आपके पास होगी रो वन। इसी तरह रो टू के एलिमेंट लिखना चाहिए, हम जनरल नोटेशन बात कर रहे हैं, ए से डिनोट कर रहे हैं हम, ए रो कौन सी होगी जी, सेकंड, लेकिन एलिमेंट कौन सा रहेगा, फर्स्ट, सॉरी कॉलम कौन सा रहेगा, फर्स्ट। ये क्या हो जाएगी, रो हो जाएगी सेकंड और कॉलम भी कौन सा हो जाएगा, सेकंड, तो ये होगा ए टू टू। ये क्या होगी, रो तो सेकंड होगी, कॉलम हो जाएगा थर्ड। इसी तरह चलते जाओगे तो ये सेकंड रो का एन कॉलम, तो टू एन लिख देंगे यहाँ पर, नीचे लिख रहा हूँ जी। इसी तरह रो थर्ड पे आओ तो ये क्या हो जाएगा, थर्ड रो का फर्स्ट कॉलम, ये क्या हो जाएगा, थर्ड रो का सेकंड कॉलम, ये क्या हो जाएगा, थर्ड रो का थर्ड कॉलम, और इसी तरह चलते जाओ तो ये क्या हो जाएगा, थर्ड रो का एन कॉलम। इसी तरह आप नीचे चलते जाए, मान लिया ये एनथ रो आ गई, तो ये एनथ रो का फर्स्ट कॉलम, ये एनथ रो का सेकंड कॉलम, ये एनथ रो का थर्ड कॉलम, और इसी तरह ये एनथ रो का एनथ ही कॉलम। समझ आ गई जी आपको? तो this is the general notation of a matrix, ठीक है। और अब हम मैट्रिक्स को लिखें कैसे जनरली, जनरली लिखा जाएगा इसको कैपिटल ए, इसी को अगर शॉर्ट फॉर्म में लिखना हो तो ए आई जे लिख दो यहाँ पर, क्या लिख दो जी, ए आई जे, ठीक है, और यहाँ लिख दो एम एन, ठीक है। ये होती है जनरल नोटेशन। आई रिप्रेजेंट कर रहा है रो को, जे रिप्रेजेंट कर रहा है कॉलम को। ए वन वन रखोगे तो वन वन पे पहुँच जाओगे, आई की वैल्यू टू रखो, जे की वैल्यू वन रखो तो ए टू वन बनेगा, तो ये बन जाएगा। आई की वैल्यू थ्री रखो, जे की वैल्यू टू रखो तो क्या बन जाएगा, ए थ्री टू, तो ये एलिमेंट पे पहुँच जाओगे। तो ये होती है general notation of a matrix, ठीक है। तो नोट कर लीजिएगा, this is called general, general notation of a matrix, एक मैट्रिक्स की जनरल नोटेशन। इसके अलावा एक चीज़ और समझिएगा, ठीक है, जो हर एक ए आई जे है, ठीक है, चाहे ए वन वन हो, चाहे वो ए वन टू हो, चाहे यही तो कहलाते हैं एलिमेंट। एलिमेंट होते हैं कि नहीं होते, यही कि फर्स्ट हो, जैसे ईच, एक नोट और कर लीजिएगा, each A I J is called, is called element, elements of matrix, elements of matrix. हर एक ए आई जे को क्या कहा जाएगा जी, element of matrix. And अब इसका इंट्रोडक्शन दो आप, इसका इंट्रोडक्शन दो, क्या कहोगे? ये है जी थर्ड रो का थर्ड कॉलम, थर्ड रो का थर्ड कॉलम, ठीक है जी। यानी कि हम कहेंगे it is jth element of ith row, कि आप यही कहोगे ना कि थर्ड एलिमेंट है जी थर्ड रो का, ये क्या कहोगे? ये जी सेकंड एलिमेंट है थर्ड रो का, ये क्या कहोगे? ये सेकंड एलिमेंट है जी फर्स्ट रो का, ठीक है। तो इसका इंट्रोडक्शन कैसे दिया जाएगा जी? Jth element of ith row. तो ठीक है, यही था आज की इंट्रोडक्शन वीडियो के अंदर। आई होप आपको समझ आ गई होगी जी। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ एक और नोटेशन वगैरह के बारे में बात करेंगे और मैट्रिक्स लिखना सीखेंगे जी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें जी, शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं जी वीडियो कैसी लग रही है। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो ये आपके आगे और वीडियो में इम्प्रूवमेंट किया जाएगा, ठीक है जी। और आपके कमेंट सेक्शन देख के ही वीडियो आगे की अपलोड हो पाएगी जी, ठीक है। I hope you like it. Thank you, have a nice day ji.